पाटन तालुकाना संखारी गामे थी खिमियाना जवाना मार्गूपर आवेला बाबा रामदयुपीर ना मंदीर खाते बगत परिवार द्वारा वर्षो थी रामदयुपीर बाबानी पुजा अर्चना करवामा आवे छे मंदीर परिसर खाते छेला पचास वर्षी बापा धनीनी अखंड जियोज चालू छे साथे साथे पक्षियोंने चाण अने गाय बेस सहीत जलचर प्राणियों माटे तड़ाव मा बारे मास पानी भरवामा आवे छे त्याब दर बिजे धार्मीक कारेक्रम न बना आयोजन करवामा आवे छे त्यारे आजे महासूत बीज मंदीर ना प्राण प्रतिष्ठा दिवस्तिमित्ते मंदीर परिसर खाते यग्ननु आयोजन करवामा आवियो हतु। जेमा खेंगार भाई देशाई भगत परिवार द्वारा शिफळ ओमवामा आवियो हतु। भगत परिवार ना मोभी हर्गोवन भाई देशाई जनावे शे कि अमारा बापुजी जयारे अई रोड रस्ता लाइट जेवी सुविदाओ नहती त्यार्थी बाबा रामदेव जी नी भक्ति करता हता। आजे आमें बधा भाईयों दर भीजे बाबानी पुजा अर्षना करिये शे। जे मां मोटी संख्यामा गामना लोको अने आजु बाजु ना गामना लोको बापा रामदेव ना दर्शने आवे शे। आज धार्मिक प्रसंग मां कांजी बाई देशाई, लक्ष्मन बाई देशाई, बडवन बाई देशाई सहीत परिवारना लोको उपस्तित रया हता। महादेव चानात, महादेव नुमान दादा अने गणपतिनी मूर्ती प्रस्थाईच्छे। लोकों मा आजी बाजु ना गामदाना विस्तारमा शर्वोने कुबज लागणी और कुबज आदर्वावती दर्शन करवा आवे शे। अने डर गीजे अहिया भोजन समारम होईचे। अने डर सवार्थी साज जीवडावने चार, पचास दर्शे, पचास पंचावन वर्स्ती अकंड दिवो। अने शेवा के ये तमाम प्रवुचियों अहिया चालाचे। अहिया आवी अने भक्तो अने आजिबाजुना ग्राम जनोर दर्शन करी अने धंजिया ता अनुबवेशे। शरुवात मां 35 वरस पहला जिया लाइट, रस्तो, जिया कोईपण वस्तुनी अवर जेवर नोती त्यारे भक्त खेंगार भाई धना भाई देशाए। अहिया अखंड तपस या करी अने 35-40 वरसे आ भव्य मंदीर उभू करीशे। अने लोगों नुँ आस्तानु केंद्रा त्यारे बनिऊशे। आजे धर्मिकारेकन मां 38 विश्म पाटोच्छा। अने यगन अने प्रसाद अने जीवडाने जार। अने ये बदू रात्रे राम्दे फिर मंदीर मों पाठ। ये बदू सेवा की अप्रहूति आजे चालवानी जेर। झालवानी के अने जीवडानी जे बदू सेवानी जे फिर में जार।